नमस्कार दोस्तों शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव और माता पारवती का पुनर मिलन हुआ था दोस्तों, एक बार भोले नात ने माता पारवती को उनके पुनर जनम के बाद याद दिलाने के लिए तीज की कथा सुनाई थी भगवान शिव ने कथा सुनाते हुए कहा पारवती तुम मुझे पती के रूप में पाना चाहती थी जिसके लिए तुमने हिमाले परवत पर कठोर तप किया तुमने सर्दी गर्मी बरसात आदी सभी कष्टों को सहा इसे देख कर तुम्हारे पिता बेहत दुखी थे एक बार भगवान विश्णू के कहने पर देवर्शी नारत तुम्हारे घर गए और उन्होंने तुम्हारे पिता से कहा कि विश्णू भगवान आपकी पुत्री से विवाह करना चाहते है आपकी क्या राय है यह सुनकर परवत राज बेहत खुश हुए और वे अपनी पुत्री का विवाह भगवान विश्णू के साथ करवाने के लिए तयार हो गए यह समाचार नारज जी ने विश्णू भगवान को दिया लेकिन जब ये बात तुम्हें पता चली तो तुम नाराज हो गई क्योंकि तुमने मेरे लिए घोर तब किया था और तुम मुझे मन ही मन अपना पती मान चुकी थी यह बात तुमने अपनी सहेली को बताई तब उसने तुम्हारी मदद करने के लिए तुम्हें एक घनेवन में चुपा दिया वहवन ऐसा था जहां तुम्हारे पिता कभी नहीं पहुँच सकते थे इस वन में तुम लगातार तब करती रही परवत राज तुम्हारे ना मिलने से परिशान थे वह इस चिंता में थे कि यदि भगवान विश्नु बारात लेकर आ गए और तुम नहीं मिली तो वह नाराज हो जाएंगे भूले नात माता पारवती से कहते हैं कि धरती पाताल एक करके भी तुम्हारे पिता तुम्हें नहीं ढून पाए क्यूंकि तुम उस वन में एक गुफा के अंदर मेरी आराधना कर रही थी तुमने रेत का एक शिवलिंग बनाया था तुम्हारे तप से प्रसन्न होकर मैंने तुम्हारी मनोकामना पूरी करने का विचार किया इस बीच तुम्हारे पिता तुम्हें खोजते हुए गुफा में पहुँच गए तुम्हें वहां देखकर परवत राज बेहत खुश हुए तुमने अपने पिता से कहा कि तुमने मुझे अपना वर चुना है और इसके लिए घोर तब किया है और आज यह तब सफल हो गया है भोले नात ने मेरा वरण कर लिया है अगर आप मेरा विवाह शिवजी से करने को तयार है तो मैं आपके साथ चलूँगी यह सुनकर परवत राज तुम्हारा विवाह मुझे से करने को तयार हो गए इसके बाद उन्होंने विधी विधान से हमारा विवाह संपन्न कराया हे पारवती जिस तरह तुमने यह मेरा कठोर व्रत किया और हमारा विवाह संपन्न हुआ उसी तरह यदी को इस्त्री इस हर्याली तीज का व्रत पूरी श्रद्धा और निष्ठा से करेगी तो मैं उसे मनवांचित वर प्रदान करूंगा और अखंड सौभागय का वरदान दूंगा हे भोले नात इस कहानी को कहते सुनते और होकार भरते सब पर क्रपा करियेगा इस दिन महिलाएं अपने पती की लंबी उम्र और अखंड सौभाग के लिए मा पारवती और भोले नात की पूजा करती हैं जै भोले नात जै माता पारवती